The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हैं आप दोस्तों? आज हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन होगा cancer. जी हाँ, cancer. ये पूरी दुनिया का cancer की बात कर रहे हैं हम, किसी एक देश का नहीं, किसी एक जगह का नहीं, किसी एक दिमाग का नहीं। सो cancer जो है वो क्या है, और cancer का हम सिर्फ बथेरे टाइप के, देखो cancer क्या आप सभी को पता है, किसी भी जगह पे कोई भी एक चीज़ अगर बिना रोके टोके बढ़ने लग जाए, चाहे वो एक सेल हो, चमड़ी का सेल हो, लंग्स का सेल हो, या आपके ब्लड के सेल हो, बिना रोक टोक के बढ़ने लग जाए, फैलने लग जाए, दीमक की तरह फैलने लग जाए, तो वो cancer है। ठीक है, एक जगह पे सिर्फ फैले, सीमित जगह पे तो tumor है, वहां से फैल जाए तो वो cancer है। Cancer can spread. तो cancer फैल सकता है। और सबसे बड़ा चीज है कि cancer का आ, <clears throat> सिम्टम क्या होगा, सबसे बड़ा सवाल है। Cancer सिम्टम क्या करेगा भैया? ऐसा है, there is no specific symptom for cancer, there is no symptom for cancer. Cancer मतलब एक जगह पे ग्रोथ होगी आपके सेल्स की। तो सोचिए जरा, किंतु परंतु करके सोचिए, दिमाग लगा के सोचिए कि अगर एक जगह पे एक पर्टिकुलर, अगर उंगली पे, एक हाथ पे, अगर इस एरिया पे एक cancer ग्रो करने लग गया, एक बड़ा सा ऐसा ग्रोथ होने लगी, तो क्या होगा? सिम्टम क्या आएगा? सिर्फ एक जगह पे बड़ा सा मुझे सूजन सी दिखेगी, लंप दिखेगा। अगर यही शरीर के अंदर है तो वो भी नहीं दिखेगा। So cancer will not cause other symptoms apart from its size. वो साइज लेगा, जगह लेगा, और उस जगह लेने के चलते अगर उस एरिया में अगर ये इतना बड़ा लंप हो गया बॉल के साइज का, तो काम नहीं कर पाएंगे, तो हाथ से काम नहीं कर पाएंगे। फेफड़े के अंदर इतना बड़ा cancer आ गया अगर, तो फेफड़े का वो हिस्सा, लंग्स का वो हिस्सा काम नहीं कर पाएगा, तो सांस फूलेगा। हार्ट के अंदर cancer आता है, हार्ट के अंदर भी आता है, और सेकेंडरी cancer, प्राइमरी मैक्सोमा भी होता है, तो हार्ट के अंदर हो गया तो cancer, हार्ट काम नहीं कर पाएगा। पैरों में और बोन्स में होगा तो बोन काम नहीं कर पाएगी। तो वॉट जहां पर भी cancer ग्रोथ होगी, एक लेवल तक कुछ सिम्टम नहीं आएगा, और एक लेवल के बाद में वो वो हिस्से के काम करने की क्षमता में कमी आएगी, that's the symptom. तो हजारों आपके बॉडी के अंदर सिस्टम है, तो हजारों सिम्टम आ सकते हैं। So there is no specific symptom जो सिर्फ और सिर्फ cancer की तरफ इशारा करता है, मगर एक सिम्टम है जो होता है very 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 अगर आपका एक्यूट अनइंटेंशनल वेट लॉस हो रहा है, अगर एक्यूट अनइंटेंशनल वेट लॉस हो रहा है तो भैया फिर कोई टेंशन नहीं, फिर वो आपका cancer हो सकता है ना। 10 से 20 किलो वजन आपका एक महीने में, दो एक आध महीने में के अंदर कुछ ही हफ्तों में चला गया है बिना इंटेंशन के, खाना पीना सब सेम है, तो फिर ऐसा होता है कि हो सकता है आपके शरीर के अंदर कोई सेल्स हैं जो धुआंधार तरीके से बढ़ रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं, दैट्स वाई उनको इतनी एनर्जी लग रही है कि आपका सारा खाना, आपका सारा शरीर की चर्बी, सारे शरीर की मांस जो ऊर्जा वो इस्तेमाल कर रहे हैं और इसलिए आपका वजन जो है धुआंधार धड़का धड़कम धड़के से गिर रहा है। <clears throat> ठीक है, <clears throat> सो cancer का एक इंपॉर्टेंट सिम्टम ये, और बाकी अलग अलग शरीर के लक्षणों को मिला के सोचा जाता है कि ये जो लक्षण है, क्या ये लक्षण किसी बीमारी के है, क्या ये cancer के है, क्या ये आ, कोई और स्पेसिफिक बीमारी के नहीं है। तो cancer के लिए ultrasound, CT scan, x-ray, MRI ऐसी जांचें करके गांठ ढूंढी जाती है कि अगर कहीं कोई एबनॉर्मल सूजन, एबनॉर्मल स्वेलिंग, एबनॉर्मल गांठ है तो क्या वो tumor है, क्या वो cancer है। फिर से बता रहा हूँ, tumor यानी एक सेल्स का ग्रोथ जो कि एक कैप्सूल एक जगह पे सीमित है, वहां से फैलेगा नहीं तो आपकी जान नहीं लेगा, वो tumor है, बढ़ सकता है। tumor सभी को होते हैं कहीं ना कहीं, स्किन टैग भी एक तरीके का tumor है और किसी किसी को हड्डियों में tumor होता है, जैसे मुझे यहाँ पर है, that is a bone exostosis. So a lot of things are there. And cancer का मतलब है जब एक जगह से वो फैल के दूसरी जगह जाए, सो एक्सोस्टोसिस होता है, सो एग्जॉस्ट सो, तो वो cancer होता है। तो cancer जब एक जगह से दूसरी जगह जाता है, वहाँ बढ़ता जाता है, तो वहाँ सिम्टम आते हैं, उसके हिसाब से फिर अंदाज़ा या टेस्टों में पकड़ा जाता है, सीटी स्कैन, ब्लड टेस्ट, तो उससे फिर अंदाज़ा लगाया जाता है कि ये हो सकता है cancer. सो cancer आपको कैसे मारेगा? अगर मारेगा सिर्फ आपके सिस्टम्स में फैलता जाएगा, आपके ऑर्गन्स ऑर्गन्स में फैलता जाएगा, आपके शरीर को कब्जा करता जाएगा। यानी एक ही सेल, मान लीजिए आपका आपके चमड़ी का सेल या आपके लंग्स का सेल या आपके कोई भी एक जगह का सेल आपके पूरे शरीर में बढ़ता जा रहा है, वहाँ उसका काम नहीं है, उसका कोई रोल नहीं है, लेकिन वो सिर्फ बड़ा होता जा रहा है। वहाँ जाके लंग्स में भी चमड़ी उग रही है, हार्ट में भी चमड़ी, किडनी में भी चमड़ी, हड्डियों में चमड़ी, रीढ़ चमड़ी चमड़ी चमड़ी, skin. So that will just use them, pay their energy and वहाँ का काम ठप होता जाएगा, आपका सिस्टम बंद होता जाएगा, आप कैकेक्सी को आप बहुत पतले, आप बहुत वो होते जाओगे, आप कमज़ोर होते जाओगे और धीरे धीरे वो सिस्टम बंद होने की वजह से यू कैन डाई. तो इसी के हिसाब से आपका प्रोग्नोसिस डिसाइड किया जाता है। तो यहाँ पे बात पहली जो समझाने वाली थी कि क्या cancer का कोई सिम्टम है, तो ना जी ना, can, cancer का स्पेसिफिक कोई सिम्टम नहीं है, बस अनइंटेंशनल वेट लॉस को हम ज़रूर इंपॉर्टेंस देते हैं और उसके अलावा ऐसा कोई स्पेसिफिक ऐसा सिम्टम नहीं है कि हम उसको cancer बोलें। हाँ, हिस्ट्री इंपॉर्टेंट है कि अगर आपके माता पिता भाई बहन किसी को cancer हो चुका है तब आपको cancer का रिस्क बढ़ जाता है। तो रिस्क अपने आप में एक इंपॉर्टेंट हिस्ट्री फैक्टर इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो इसी को हम एक बार फिर समझेंगे आ, थोड़ी देर में कि थोड़ा नेक्स्ट सेक्शन में कि भाई हाँ कि क्या कैसे इवैल्यूएट होता है आपका cancer का रिस्क। तो बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिएगा और Subscribe जरूर करिए इस चैनल को। मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education.